कहते हैं ना, सखी से सूम भला जो तुरंत दे जवाब। आखिर यूएनएससी में भारत ने चीन को क्यों लताड़ा और ऐसी लताड़ पहले कभी नहीं लगी थी। तो वहीं रूस ने भारत को दी चेतावनी और कहा कि भारत अलर्ट रहे, कुछ बड़ा होने वाला है। तो वहीं दूसरी तरफ भारत ने अब वो टेक्नोलॉजी हासिल कर ली जो किसी के पास नहीं है। भारत का ये ब्रह्मास्त्र पूरी रूपरेखा बदलने को तैयार है। क्या हो अगर हाइपरसोनिक मिसाइल कोई देश छोड़े और उस हाइपरसोनिक मिसाइल पर कंट्रोल हो जाए किसी और देश का, ऐसा कंट्रोल जो खुद उस हाइपरसोनिक से उसी के देश में वार करवा दे और बूमरैंग की तरह वापस लौटकर तबाही मचा दे। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ हो रहा है, जानेंगे इन खबरों को विस्तार से। यूएनएससी में अब भारत बिल्कुल प्रखर होकर साफ-साफ बोलने में विश्वास रख रहा है और बिना लाग लपेटे चीन को धोने से बाज नहीं आता है। भारत ने ये कहा है कि हम चाहते हैं कि दुनिया एकजुट रहे, हम अपने पड़ोसियों की मदद भी करना चाहते हैं। पड़ोसी प्रथम यानी सबसे पहले पड़ोसी की मदद हो ये भी चाहते हैं और हमारी मदद मदद रहती है, हम किसी को कर्जदार नहीं बनाते हैं जैसे कि चीन कर्जदार बनाता है। भारत हमेशा अपने पड़ोसियों के साथ विकास की बातें करता है और विकास को ही प्राथमिकता देता है, जबकि दूसरे देश कर्जदार बनाने के पीछे पड़े रहते हैं। साफ तौर पर भारत का इशारा चीन की तरफ है, जो हाल में श्रीलंका को दबोचने की कोशिश कर रहा है और श्रीलंका जैसे जैसे भारत के साथ अलाइन होता हुआ दिख रहा है, वैसे वैसे चीन की बौखलाहट और भी ज्यादा बढ़ रही है। बौखलाहट में चीन कुछ भी करने को तैयार हो गया है, जिसके लक्षण दिखने भी लगे हैं, एक के बाद एक श्रीलंका के ऊपर एक्शन। खैर, जहां यूएनएससी में लताड़ लग रही है चीन को, तो वहीं एक दूसरी चेतावनी आई है रूस की तरफ से। रूस ने जो चेतावनी जारी की है उसे जानने से पहले ये जान लीजिए कि भारत के डीआरडीओ ने अब बहुत बड़ा कमाल कर दिया है और इस कमाल को पूरी दुनिया देख रही है कि वो टेक्नोलॉजी जो दुनिया के पास होनी चाहिए वो दुनिया के पास नहीं है, बल्कि भारत के पास है। दुनिया की सबसे तेज सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल ब्रह्मोस को लेकर आई खबर अब दुनिया को चौंका रही है। अब डीआरडीओ इस ब्रह्मोस को एक अलग ही लेवल पर ले जाने का पूरा संकल्प कर चुका है और डीआरडीओ की इस पहल से सबसे ज्यादा चीन को घबराहट पैदा हुई है। अब डीआरडीओ ब्रह्मोस की नई डिजाइन कुछ इस तरीके से कर रहा है कि जितने भी रडार लगाकर बैठा हुआ है चीन की भारत को रोक पाएगा, वो सारे रडार बेकार होने वाले हैं, तबाह होने वाले हैं। ब्रह्मोस को लेकर चीन आखिर इतना डरता क्यों है? ब्रह्मोस की काट भी तो चीन बना सकता है, लेकिन आपको बता दें, ब्रह्मोस की काट बनाना तो दूर, ब्रह्मोस को रोकना चीन के लिए बहुत मुश्किल है, क्योंकि दूसरी क्रूज मिसाइलों की तरह ये अपने एक अंडाकार पाथ पर नहीं चलती है, बल्कि ये अपना टारगेट बदलती रहती है। बिल्कुल अंतिम समय तक ये अपने लक्ष्य को पाने के लिए अपनी दिशा और अपनी स्पीड दोनों को बदल सकती है। ब्रह्म, ब्रह्मोस को एक बार दाग दिया गया तो ये किस रास्ते से आकर दुश्मन के ठिकाने को तबाह कर दे, ये किसी को पता नहीं रहता है। यहाँ तक कि टारगेट ऊंचाई पर है, नीचाई पे है, पानी में है, हवा में है, हर तरह से अपने एलटी, अपने दिशा को और अपने गति को तय करते हुए ठिकाने पर ठीक ठीक लगती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि टारगेट को खत्म करने तक ये अपने स्पीड पर कंट्रोल रखती है, यानी कम नहीं होती है, ताकि जो टारगेट है उस टारगेट पर इतना बड़ा धमाका किया जा सके कि कुछ भी न बदले, न बचे और पूरी तरीके से रणनीतिक रूप से तबाह हो जाए जो दुश्मन है। लेकिन अब डीआरडीओ ने एक नया प्लान बनाया है और इस नए प्लान के बाद ब्रह्मोस बहुत ही ज्यादा घातक हो रहा है। डीआरडीओ ब्रह्मोस की मारक क्षमता को एकदम अचूक बनाने के लिए अब इसमें एंटी स्टील्थ टेक्नोलॉजी को लैस करने जा रहा है। पहले से ब्रह्मोस 99.9 प्रतिशत परसेंट एक्यूरेट माना जाता है, यानी बिल्कुल सटीक अपने निशाने पर लगने वाला। अब वो एंटी स्टील्थ टेक्नोलॉजी से लैस हो जाएगा, जिसका क्या मतलब है? ये टेक्नोलॉजी आने के बाद ब्रह्मोस बड़ी आसानी से चीन के रडारों को चकमा दे देगा और चीन के रडार अगर बर्बाद हुए तो मतलब चीनी सेना में तबाही सीधे सीधे आसमान से कूद पड़ेगी। वैसे आपको बता दें, ब्रह्मोस की एक और खासियत है कि इसे कहीं से भी छोड़ा जा सकता है। Air to air, air to surface, surface to air, मतलब कहीं से भी इसे दागा जा सकता है। यही वजह है कि चीन इससे बहुत ज्यादा खौफ खाता है। वैसे पहले से ही ब्रह्मोस अपने स्पीड को लेकर काफी घातक है। इस टेक्नोलॉजी के बाद और भी ज्यादा घातक होने वाला है। वैसे आपको बता दें, दुनिया की ये पहली मिसाइल होगी जिसके पास ये टेक्नोलॉजी है। ये टेक्नोलॉजी अभी क्रूज मिसाइलों के अंदर बिल्कुल नहीं है। डीआरडीओ अब बिल्कुल बड़ा धमाका करने की तैयारी में है। तो वहीं दूसरी तरफ रूस ने भारत को एक बड़ी चेतावनी दी है और भारत को दी गई ये चेतावनी चीन के लिए भी है, रूस के लिए भी है। दरअसल रूस का मानना है कि अमेरिका कुछ ऐसा हासिल कर रहा है जो इन तीनों देशों को भारी पड़ेगा। अभी जैसे कि पूरी दुनिया लगी हुई है एक ही तरफ में, और वो चीज है हाइपरसोनिक मिसाइलों को हासिल करना।
दुनिया का हर देश ये ख्वाब पाल रहा है कि हाइपरसोनिक मिसाइलों को जल्द से जल्द बना ले। जिसके पास हाइपरसोनिक मिसाइल होगी उसकी ताकत दुगुनी चौगुनी होगी। रूस इस मामले में काफी आगे निकल चुका है और हाइपरसोनिक मिसाइलों को बना चुका है। तो वहीं चीन ने हाल में एक ऐसे मिसाइल का परीक्षण किया जो हाइपरसोनिक था और जिसे अंतरिक्ष से दागा जा सके। इस हाइपरसोनिक मिसाइल के परीक्षण के बाद दुनिया में कोहराम मच गया, यहाँ तक कि अमेरिका में बड़ी बहस हो गई। कुछ लोगों ने इसे प्रोपेगेंडा माना तो फिर भी अमेरिका ने इसे प्रोपेगेंडा मानते हुए कुछ हद तक सच्चाई माना और इस हाइपरसोनिक मिसाइल के बल पर चीन जो तबाही लाना चाहता था उसकी काट तैयार करने लगा। अब रूस की चेतावनी भारत को इसलिए है कि भारत भी हाइपरसोनिक मिसाइल बना रहा है और ये हाइपरसोनिक मिसाइल बनाने में पर्दे के पीछे कहीं ना कहीं रूस भारत की मदद कर रहा है। तो वहीं अमेरिका एक ऐसी टेक्नोलॉजी लेकर आ रहा है जिसके बल पर ये किसी भी देश के मिसाइलों को कंट्रोल कर लेगा। जो हाइपरसोनिक मिसाइलें छोड़ी जाएंगी उसकी दिशा बदल सकेगा, उसकी स्पीड को बदल सकेगा, उस पर पूरा कंट्रोल हासिल कर लेगा। मतलब हाइपरसोनिक मिसाइल दुश्मन देश के लिए छोड़ी गई हो लेकिन खुद उस पर ही वार कर, करवा सकेगा अमेरिका। ये एक बहुत बड़ी पहल है। आखिर अमेरिका क्या कर रहा है तो आपको बता दे, अमेरिका की कंपनी है एलन मस्क की स्टारलिंक और स्टारलिंक के जरिए एलन मस्क दुनिया भर में अंतरिक्ष वाली इंटरनेट देने की पहल कर रहे हैं। भारत एक बहुत बड़ा बाजार है और भारत को भी वो एक संभावित कस्टमर के रूप में देख रहे हैं। ऐसे में ये माना जा रहा है कि भारत भी स्टारलिंक के साथ जुड़ेगा और स्टारलिंक के साथ जुड़ने का मतलब हो गया कि जो टेक्नोलॉजी एलन मस्क बना रहे हैं स्टारलिंक के जरिए उसकी हिस्सेदारी में भारत पहुंच जाएगा और जब चाहे तब भारत के हाइपरसोनिक मिसाइलों पर भी कब्जा कर पाएगा अमेरिका। खैर, अब ये डराने वाली बात है या सचमुच इसमें सच्चाई है ये तो अभी से कहना मुश्किल है, क्योंकि रूस अमेरिका के पाले में न जाने देने के लिए ये बातें कह भी सकता है, पर कहीं न कहीं कुछ जरूर सच्चाई होगी जिसकी वजह से ये बातें निकल कर आई है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत को स्टारलिंक के साथ जुड़ना चाहिए या नहीं? comment कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।